So welcome to SHUKLA STUDYPOINT। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDYPOINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे home science के बारे में। home science, जैसा कि आपको पहले से पता होगा कि home science अब जब आप पढ़ते हैं तो आपको, अ, ba के चौथे सेमेस्टर में क्या पढ़ना होता है, आवास एवं प्रसार शिक्षा। तो आवास और प्रसार शिक्षा के बारे में बेसिकली आज हम चर्चा करेंगे। और ये होगा आपका mahasangram revision class। क्या होगा भैया ये? ये होगा आपका mahasangram revision class। Mahasangram revision class की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसी क्लास होती है जिसमें आपको क्वेश्चंस और उसके आंसर लिखे हुए मिलते हैं। संपूर्ण सिलेबस को एक ही वीडियो में कवर करने का प्रयास किया जाता है। तो आज के वीडियो के माध्यम से आवास एवं प्रसार शिक्षा यानी housing and extensioneducation, प्रसार माने होता है एक्सटेंशन और शिक्षा माने एजुकेशन, तो extensioneducation एंड आवास यानी हाउसिंग यानी एक घर बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, आवास के लिए ज़रूरी चीज़ों के ही साथ साथ और भी जो तमाम प्रकार की चीज़ें जो बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होते हैं आवास को लेकर के, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आवास एवं प्रसार शिक्षा से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आज के वीडियो के माध्यम से चर्चा होने वाली है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, तो कुल मिलाकर के इससे बाहर कुछ आने वाला है नहीं। mahasangram revision class है ba के चौथे सेमेस्टर के छात्र छात्राओं के लिए, चाहे आपकी परीक्षा लिखित हो चाहे आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, चूंकि ये एक रिवीजन क्लास है। इसके साथ ही साथ आपको यहीं पर और बता दूंगा, आप किसी विश्वविद्यालय से संबंधित हैं, ठीक है, मेजर सब्जेक्ट है आपका, माइनर सब्जेक्ट है, किसी प्रकार का कोई भी सब्जेक्ट हो, किसी दिक्कत की बात नहीं है, आपको हर एक चीज़ यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, आवास का अर्थ बताइए, आवास का क्या अर्थ होता है। बढ़िया प्रश्न है, आपको दिख रहा होगा एकदम स्पष्ट, ठीक है। आवास किसे कहते हैं? आवास, आवास जो होता है ये प्रत्येक जीवधारी की मौलिक आवश्यकताओं में से एक होता है। मौलिक आवश्यकताएं प्रत्येक जीव की कितनी होती है? पहली मौलिक आवश्यकता होती है भोजन। क्या होती है पहली मौलिक आवश्यकता? भोजन, यानी जिसको आप रोटी कहते हैं, ठीक है। आपने बहुत सुना होगा रोटी कपड़ा मकान, तो यही तीन आवश्यकताएं होती है। दूसरी होती है आपकी कौन सी? भोजन मिल जाए, उसके बाद में रहने के लिए क्या मिल जाए? स्थान मिल जाए। रोटी और इसी को बोल सकते हैं स्थान, यानी कि रोटी, अ, यानी मकान जिसको आप बोल सकते हैं। मतलब मकान, अ, थर्ड नंबर पर आपका आएगा, सेकंड नंबर पर आपका आ जाएगा कौन सा? अ, कपड़ा, यानी वस्त्र जरूरी होता है। अगर आपको रोटी मिल गई, कपड़ा, तो कपड़ा पहनने के लिए, अपना तन ढकने के लिए कोई वस्त्र चाहिए। तो रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीन चीज़ें, अ, जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं और किसी भी एक प्रकार से प्राणी के लिए, केवल मनुष्य के लिए मैं, मैं बात नहीं कर रहा हूँ, हर एक प्राणी के लिए। सबसे पहली ज़रूरी बात भोजन। भोजन की अगर हम बात करें तो भोजन जो होता है ये एक प्रकार से बहुत ज़रूरी होता है हर एक प्राणी के लिए। अच्छा, स्थान भी ज़रूरी होता है। अब कपड़ा कुछ विशेष यानी मनुष्यों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कपड़ा, ठीक है। तो तीसरी देखें तो स्थान या मकान जो होता है वो तीसरी मूलभूत आवश्यकता होती है मनुष्य की, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा गया कि आवास जो है वो प्रत्येक जीवधारी की मौलिक आवश्यकता होती है। प्रत्येक जीवधारी का मतलब होता है चाहे वो चिड़िया हो, वो भी अपना घोंसला बनाती रहने के लिए, चाहे एक प्रकार से कोई जानवर हो, शेर भी मांद में रहता है, गुफाओं में रहता है, ऐसे ही नाना प्रकार के जो पशु पक्षी से लेकर के जितने भी जीवधारी हैं संपूर्ण सकल संसार में, ठीक है, वो सब कहीं ना कहीं पे रहने के लिए आवास एक प्रकार से उनके लिए ज़रूरी होता है। क्लियर? तो यहाँ पर आवास जो होता है प्रत्येक जीवधारी की मौलिक आवश्यकताओं में से एक है, ऐसे लिख देंगे। आर एस पांडे एक विद्वान हैं, उन्होंने आवास की परिभाषा को देते हुए कहा कि आवास जो होता है मानव समूह के लिए एक शरण स्थल है जिसमें छत, दीवारें, फर्श, दरवाजे, खिड़कियां ये सब होती हैं। क्या होते हैं? यानी देश मतलब कि अगर बात की जाए आर एस देश पांडे के अनुसार इन्होंने परिभाषा देते हुए क्या कहा कि आवास जो होता है वो मानव समूह के लिए, किसके लिए? ह्यूमन ग्रुप्स के लिए, मानव का जो समूह होता है उसके लिए एक शरण स्थल है। शरण स्थल का मतलब होता है जहाँ पर वो मनुष्य रहता है। अच्छा, उस शरण स्थल में क्या होता है? उस मतलब कि मकान में क्या होता है? छत होता है, रूप होती है, ठीक है। इसके अलावा दीवारें होती हैं जिन पर वो छत टंगी होती है, फर्श होती है जो कि छत के साइज की होती है और आकार मतलब कि वो आधार देती है, दरवाजे होती है जिससे आपको एक प्रकार से प्राइवेसी दरवाजे देते हैं, खिड़कियाँ होती जो आपको हवा देती, मान लेते हैं आप दरवाज़ा ना खोलना चाहें ऐसी स्थिति में आप खिड़कियों से हवा का आनंद ले सकते हैं, ठीक है। तो गाना वाना आप लोग बहुत सुनते होंगे तो खिड़की बहुत सारे गाने में आती है, ठीक है। तो इस तरीके से रोशनदान वगैरह भी होते हैं। तो ये आर एस देश पांडे ने आवास की परिभाषा दी कि मानव समूह के लिए एक शरण स्थल होता है जिसमें छत, दीवारें, फर्श, दरवाजे, खिड़कियां सब शामिल होती है। अगर इसी परिभाषा को आप दूसरे शब्दों में लिखना चाहें तो भी लिख सकते हैं। तो ऐसे भी जब आप एग्जाम में जाएंगे तो आपसे जब किसी चीज़ की परिभाषा पूछी जाएगी तो ऐसी स्थिति में आप एक परिभाषा तो अगर विद्वानों की पता है, जैसे आर एस पांडे की पता है तो लिख दें, अगर नहीं भी पता है तो आप जो है एक शब्द लिख सकते हैं परिभाषा लिखने के बाद में, इसी मतलब परिभाषा आप कोई भी परिभाषा लिख दें अपने हिसाब से बना करके। फिर दूसरी परिभाषा भी अगर आपको विद्वान का नाम नहीं ध्यान आ रहा है तो आप लिख दें दूसरे शब्दों में, ठीक है, ये भी एक परिभाषा हो जाएगी। दूसरे शब्दों में निवास की इकाई या रिहायशी संरचना दीवारों, छत, दरवाजे, खिड़कियों का एक प्रारूप होता है जो हमें सुरक्षा दे सके, उसी को एक प्रकार से हम एक प्रकार से आवास बोलेंगे। एक अंतरण वातावरण दे सके वो आवास कहलाता है। तो बेसिकली ये आवास की परिभाषा रही जो कि मैंने आपको बताई। आगे देखेंगे दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे।
दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है, छोटे-छोटे प्रश्नों के माध्यम से संपूर्ण टॉपिक को समझने का प्रयास है महासंग्राम वीडियो, ठीक है। और ये पहली महासंग्राम क्लास है जो कि डिजिटल बोर्ड पर आपको दिख रही है। देखिए घर किसे कहते हैं, घर। अब घर क्या है, उत्तर में आप लिख सकते हैं घर जो होता है रहने का एक ऐसा स्थान है। किसका स्थान है, रहने का स्थान है, जिसमें क्या होता है, पारिवारिक जीवन का वातावरण पाया जाता है, यानी कि ऐसा एटमॉस्फेयर होता है, यानी कि इन्वायरमेंट जो होता है जिसमें पारिवारिक जीवन रह सके, वही घर होता है। निखिल और डार्सी बड़े अच्छे विद्वान हैं और बहुत ही परिभाषाएं दी हैं इन्होंने। निखिल और डार्सी कहते हैं कि घर वह स्थान होता है जहां परिवार का प्रत्येक सदस्य, परिवार में कई सदस्य होते हैं क्योंकि माता पिता और उनके विवाहित बच्चे या विवाहित बच्चे सब मिलकर के परिवार का निर्माण करते हैं। तो परिवार का प्रत्येक सदस्य तनाव रहित रहता, तनाव मतलब कि उसको टेंशन नहीं रहती ज़्यादा, उसे स्वयं को अभिव्यक्त करने का अवसर भी प्राप्त होता है, अपने आप को रिप्रेजेंट करने का अवसर परिवार में मिलता है और उस घर में मिलता है। और इसके अलावा सामूहिक जीवन का आनंद प्राप्त करता है, वो सामूहिक जीवन का आनंद प्राप्त करता है घर में रह करके, ठीक है। तो प्रायः घर की परिभाषा आप ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न तीसरा नंबर प्रश्न है, आमुख से क्या तात्पर्य है। आमुख का मतलब होता है मुखौटा या एक प्रकार से मुहारा टाइप का बोल सकते हैं आमुख, ठीक है। अब आमुख को समझते हैं। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, आमुख क्या है। देखिए भैया, आमुख की अगर बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आमुख से क्या तात्पर्य है? आमुख से तात्पर्य है जैसे सूर्य, हवा, वर्षा और आसपास के क्षेत्र के अनुसार भवन की स्थिति आयोजित करना, ताकि ये सभी तत्व भवन में आवश्यकता के अनुसार एवं सुविधा के अनुसार ही प्रवेश पा सकें या प्रवेश कर सकें। आमुख को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं, जैसे कि सूर्य का भ्रमण चक्र, यानी सूर्य का एक प्रकार से जो परिभ्रमण चक्र है, सूर्य मान लेते हैं आपकी दरवाजे का मुख आपके किस तरफ है। जब भी आप एक प्रकार से अपना दरवाज़ा बनाते हैं तो दरवाज़ा बेसिकली अगर आपकी दरवाजे का मुख या आपका जो मुहारा है वो आपका उत्तर दिशा में अगर पड़ता है तो अच्छा माना जाता है, क्योंकि उत्तर दिशा में पड़ने से क्या होता है, जब सूर्य भगवान पूरब से निकलते हैं और पश्चिम में अस्त होते हैं तो ना तो सूरज जब पश्चिम मतलब पूरब से निकलते हैं तो आपके घर में प्रकाश जाता है, उचित मात्रा में प्रकाश पहुंचता है, संपूर्ण नहीं पहुंचता है। और पश्चिम भी एक प्रकार से जब आता है तो चौंधा नहीं लगता। जैसे आजकल आप देखेंगे जिनका, जिनके घर का मुख या जिनके दुकानों का मुख पश्चिम दिशा की ओर होता है, शाम मीटिंग से घर, उनके घर में घाम मतलब कि धूप घुस जाती है, तो क्या होता है उनको बड़ी प्रॉब्लम होती है। ऐसे पूरब दिशा की ओर अगर आपका मुख है तो पूरब दिशा की ओर सुबह सुबह जब आप कम से कम 10-11 बजे तक आपके घर में सीधे सीधे प्रकाश जाएगा, ठीक है। वहीं अगर आपका वो मुख जो है उत्तर दिशा की ओर है तो आपका सबसे ज़बरदस्त माना जाएगा। दक्षिण दिशा की ओर है तो कुछ लोग उसको एक प्रकार से धार्मिक तत्व के हिसाब से देखें तो अच्छा नहीं मानते हैं, लेकिन फिर भी दक्षिण की दिशा की ओर भी अगर मुख है तो भी कुछ ठीक ठाक माना जाता है। यानी कि जो आमुख होता है, आमुख का मतलब होता है मुंह, यानी घर का जो मुखौटा है वो किस तरफ किया जाए, किस दिशा में किया जाए, सबसे पहली बात। दूसरी बात हवा की दिशा, यानी कि अब कभी कभी ऐसे इस समय गर्मी के महीने में काव चलते समय लूक चलते है। अब ये लूक माँ जे आई जाते हैं आंधी माँ तो लुकहर जाते, गोहूँ कैसे पाकत है, गोहूँ कहा थे अब कि नाई मारा है, काहे नहीं मारा है, चूँकि लूक थोड़ा लेट में चला। अब तक लगभग 25% गेहूँ जो है किसानों ने लगभग उसको अपने यहाँ पर रख लिया है दाएं बाएं के, ठीक है। तो हवा की दिशा यानी कैसी है उसके अकॉर्डिंग लोग रखते हैं अपने घर का मुख। इसके अलावा तीसरी वर्षा की दिशा और गति, वर्षा की दिशा और गति कैसी होती है इसके अकॉर्डिंग भी लोग अपना मुखौटा रखते हैं। चौथी बात है भूखंड की स्थिति कैसी है, इसके अकॉर्डिंग भी, यानी भूखंड कहाँ पर है, धरातलीय स्थिति उसकी कैसी है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख करके आमुख उसका बनाया जाता है। तो आमुख का मतलब उसका मुंह, जो कि एक प्रकार से सूर्य का प्रकाश सही तरीके से आता रहे, उचित मात्रा में हवा, वर्षा और आसपास के क्षेत्र के अनुसार एक प्रकार से भवन की स्थिति जो एक प्रकार से उसी को आयोजित आयोजित करना ही आमुख कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। चलें, चौथा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बृहदता। <coughs> सॉरी, चौथा प्रश्न है बृहदता किसे कहते हैं। बृहदता मतलब होता है एक प्रकार से, देखिए साने महोदय एक विद्वान है, उन्होंने कहा कि कमरे में कम से कम स्थान का अधिकतम उपयोग करने से जो प्रभाव उत्पन्न होता है उसे बृहदता कहते हैं, उसी इफेक्ट को बृहदता कहते हैं। यानी कम समय में, सॉरी, कम जगह में अधिक से अधिक सामानों को रख देना, कम जगह में अधिक से अधिक जो है एक प्रकार से जो है लाभ ले लेना, ठीक है, उसी को बृहदता कहते हैं। यानी एक कमरा है, बहुत छोटी सी जगह, दस बाई दस का कमरा है, उसी दस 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 बाई दस कमरे में सारी व्यवस्थाएं कर लें जिसमें आपका बेड भी संतुलित हो जाए, मतलब अलमारी भी आ जाए, सब कुछ उसी में व्यवस्थित हो जाए। तो बृहदता का तात्पर्य वही होता है कि कमरे में कम से कम स्थान का अधिकतम उपयोग किया जाए, ठीक है, तो वही बृहदता होता है। इसका उद्देश्य होता है स्थान की अधिक से अधिक बचत की जाए और बृहदता उत्पन्न करने के लिए कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं। आजकल आप देखेंगे शहरों में बृहदता का प्रयोग बहुत ज़्यादा हो रहा है। छोटी सी जगह में ऐसे ऐसे मकान बना देते हैं जिसमें आप देखेंगे कि तो गांव वगैरह के जो मकान होते हैं, जो आ, जैसे हम लोगों का जो मकान है वैसे बन गया है, बिना किसी इंजीनियर उंजीनियर के, कोई नियम कायदा नहीं, वैसे बन गया जैसा बनना था कि भाई एक कमरा यहाँ बना दो, दो कमरा वहाँ बना दो, ऐसे बनेगा। लेकिन शहर में क्या होता है, इंजीनियर पास करते हैं नक्शा, जीना कहाँ बने, मतलब एक प्रकार से बाथरूम कहाँ बनेगा, किचन कहाँ बनेगा, सब कुछ व्यवस्थित तरीके से लोग करते हैं। तो बृहत्ता उत्पन्न करने के लिए कई सारे निम्न मतलब कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं। पहला प्रयास ये कि कमरे की दीवारों को हल्के रंग से पेंट करना। जब आप कमरे की दीवारों को हल्के रंग से पेंट करते हैं तो एक प्रकार से उसका अलग प्रभाव पड़ता है, ठीक है। उससे क्या होता है कि आप दीवारों पर भी कई सारी चीज़ें आप जो है जो टांगने वाली चीज़ें उसको दीवारों पर भी आप टांग सकते हैं। दूसरी बात, कमरे आयताकार आपको बनाना चाहिए। कमरे जब आयताकार बनते थोड़े बड़े लगते हैं। जब जैसे मान लेते हैं दस बाई दस का कमरा अगर आप बनाएंगे, दस लंबाई और दस चौड़ाई, तो इससे क्या होगा, ये कमरा छोटा प्रतीत होगा। लेकिन इसी कमरे को अगर आप बनाना चाहें तो इसी को आप आठ बाई बारह का अगर बना देंगे, यानी कि आठ चौड़ाई और बारह लंबाई, जब इसको आप बना देंगे तो ये कमरा आपका बड़ा दिखेगा, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। यानी कि हमेशा कमरा आपको किस तरीके से बनाना चाहिए, आपको आयताकार कमरा बनाना चाहिए हमेशा, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, तीसरी बात यह है कि, आ, तीसरी बात यह है कि दीवारों में अलमारियाँ और वार्डरोब और टार्ड ये सब बनाना चाहिए ताकि कुछ सामान दीवार मतलब कि अलमारी वो दीवार में ही फिट कर दी जाए। तो इस तरीके से बृहत्ता के सारे नियम होते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, आगे देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, समूहीकरण क्या होता है? समूहीकरण तो कमरों की परस्पर स्थिति को देखते हुए उनकी व्यवस्था करना समूहीकरण कहलाता है। यानी कि कमरे की एक, एक कमरे से दूसरे कमरे में कैसे प्रवेश किया जाए, या एक प्रकार से एक कमरे से दूसरे कमरे का कनेक्शन कैसे हो, ठीक है, तो ये समूहीकरण होता है, ठीक है। एक जगह से दूसरी जगह में कैसे जाया जाए, ये सब समूहीकरण में। यह व्यवस्था कमरों के कार्यों के सहसंबंध यानी कोरिलेशन के अनुसार होती है। परिवार के सदस्यों को लगातार एक कमरे से दूसरे कमरे में जाना होता है और उनमें सही संबंध होना इसलिए बहुत आवश्यक हो जाता है, क्योंकि एक कमरे से जब आप दूसरे कमरे में जाते हैं तो अगर उसके लिए एक प्रकार से कोई उचित व्यवस्था नहीं होती है तो वो घर अच्छा नहीं माना जाता। इसीलिए एक प्रकार से समूहीकरण भी बहुत ज़रूरी हो जाता है किसी घर को एक प्रकार से बनने में। छठा क्वेश्चन आप देखेंगे, संवहन से क्या तात्पर्य है? संवहन बहुत अच्छा टर्म है। संवहन से तात्पर्य है कि आने जाने का मार्ग। आने जाने का मार्ग, जैसे घर में आने जाने का मार्ग बहुत ज़रूरी है। मार्ग मकान में बाहर भीतर आने जाने का मार्ग, अथवा एक कमरे से अन्य कमरे में या दूसरे कमरे में, बरामदे से कमरे में, ड्योढ़ी में, बरामदे में आने जाने का जो मार्ग होता है, ये मार्ग इस प्रकार से होना चाहिए कि विभिन्न कमरों की जो एकांतता है तथा इनमें से मतलब कि जो प्राइवेसी है विभिन्न कमरों की वो भी भंग ना हो, और इनमें से होने वाली क्रियाओं ने बाधा उत्पन्न ना हो, मतलब क्रियाओं से बाधा उत्पन्न ना हो। यानी कि एक प्रकार से जब भी मार्ग बनाएं, जब भी एक प्रकार से रास्ता बनाया जाए तो ऐसा ना हो कि एक कमरे में अगर कोई व्यक्ति बैठे तो उसी कमरे में से रास्ता बना दिया जाए। इससे क्या होगा, एक कमरे में से अगर रास्ता बना देंगे तो इससे दिक्कत हो जाएगी कि क्या एक प्रकार से कमरे मान लेते कोई लेटा बैठा है तो उसकी प्राइवेसी भंग होगी। ऐसी स्थिति में एक प्रकार से फिर वो अच्छा नहीं माना जाता है। इसीलिए जब भी आप घर बनाएं तो संवहन यानी रास्ते का एक प्रकार से आने जाने का जो मार्ग होता है, एक घर से बाहर निकलने का, एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने का, वो एक प्रकार से हमेशा इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख करके बनाना चाहिए। मकान की क्रियाशीलता उसकी संवहन व्यवस्था से प्रभावित होती है। और संवहन दो प्रकार का होता है, एक होता है क्षैतिज। क्षैतिज माने होता है एक प्रकार से सीधा सीधा, मतलब कि एकदम से, जैसे कि मान लेते हैं कि ये पूरा का पूरा कमरा आपका बना हुआ है, ये कमरा, ये कमरा, ये इसके बीच में ये रास्ता है, तो ये गली है, यहाँ पर दरवाज़ा लगा इस कमरे में जाने की, यहाँ का दरवाज़ा इस कमरे में जाने की, यहाँ पर एक प्रकार से दरवाज़ा लगा हुआ है, ऐसे ऐसे ये, तो ऐसे आप देखते हैं बहुत सारे कमरे बनते हैं आजकल, ठीक है। तो ये होगा है क्षैतिज। लेकिन जब कभी-कभी क्या होता है, चार पाँच मंजिला का एक प्रकार से मकान है तो उसमें लंबवत संवहन होता है। लंबवत संवहन मतलब कि इस प्रकार से, एक प्रकार से सीढ़ी जो मार्ग होता है, सीढ़ी यानी कि दरवाज़ा आपका, अब देखते होंगे शहरों में खास करके क्षैतिज मतलब गांव में क्षैतिज संवहन होता है और शहरों में आप देखते हैं लंबवत और क्षैतिज दोनों। हालांकि लंबवत वहाँ पर ज़्यादा होता है, यानी कि जैसे दो मंजिला पर जाना है, तीन मंजिला पर जाना है, चार मंजिला पर जाना, तो उसके लिए क्या व्यवस्था, ठीक है, उसके लिए मार्ग। क्लियर, आगे देखेंगे। तो ये होगा संवहन। सातवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। सातवां प्रश्न है, वायु विजन का क्या अर्थ होता है? वायु विजन, वायु माने होता है एक प्रकार से, वायु विजन माने एक प्रकार से देखना, एक प्रकार से आवागमन होना। वायु विजन का शाब्दिक अर्थ होता है वायु की किसी कक्ष में समुचित व्यवस्था, यानी कि हवा किसी कमरे में, किसी कक्ष में आने के लिए क्या मार्ग आपने बनाया है, वही वायु विजन होता है। कमरे में अशुद्ध वायु बाहर निकलती रहे और शुद्ध वायु अंदर आती रहे, यह आवश्यक होता है और यही वायु विजन का उद्देश्य होता है कि भाई जो अशुद्ध वायु, जैसे कि आप देखते हैं पंखा लगाया जाता है कमरे में अशुद्ध वायु को बाहर निकालने, किचन वगैरह में जहाँ पर खाने बनते हैं, जहाँ पर भट्टी लगी होती है, वहाँ पर आप देखते हैं कि आ, कमरे से बाहर निकलने के लिए कुछ व्यवस्था करी जाती है, ठीक है। किसी भी चीज़ को कमरे से बाहर निकलने के लिए क्या की जाती है, कोई व्यवस्था करी जाती है। आपको बता दूं जैसे कि जब भी मतलब एक बाहर या लेटरिन बाथरूम में आप देखते होंगे एक पंखा होता है जो कि अंदर की जो बदबू होती है, जो गंदी गैस होती है उसको बाहर निकालती है और जो बाहर की अच्छी गैसें होती हैं उनको अंदर लाती है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से बहुत ज़रूरी होता है। वायु विजन के चार प्रमुख कार्य होते हैं। पहला कार्य दुर्गंध से मुक्ति होती है, ठीक है। दूसरी बात आर्द्रता में कमी आती है इसके। इसके अलावा ऑक्सीजन की समुचित आपूर्ति होती है, आर्द्रता माने नमी। तीसरी बात शरीर पर सुखद ठंडेपन का आभास होता है। तो ज़रूरी होता है वायु विजन का होना, यानी वायु का अच्छी वायु एक प्रकार से अंदर आए और जो दुर्गंध युक्त वायु है वो बाहर निकल जाए। वायु विजन बेसिकली वही होता है। आपके समझ में आ गया होगा कि वायु विजन क्या है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा बिल्कुल। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, वातायन का क्या तात्पर्य होता है? वातायन, ठीक है, बताएं। बैठी खिन्नायक दिवस वह गेह में थी अकेली, आके आंसू दृग युगल से थे धरा को भिगोते, आई उसी काल प्यारी सुपवन प्रातः वाली, उसी काल वातायनों से। वातायन माने होता है खिड़की, एक झरोखा, ठीक है। तो खिड़की, खिड़की जो होता है इसी को वातायन बोल सकते हैं आप। वातायन से तात्पर्य होता है शुद्ध वायु का प्रवेश और अशुद्ध वायु से छुटकारा पाने का एक तरीका।
ठीक है, शाह, काले और पातकी ने, ये विद्वान हैं शाह, काले और पातकी, इन लोगों ने, पातकी तो हमारे गांव वगैरह में बहुत बेकार बच्चों को बोलते हैं, जैसे कि कभी-कभी क्या होता है, जैसे कि कुछ बच्चे बड़े पातकी हो यार तू, पातकी मतलब थोड़ा सा, थोड़ा उस टाइप के बच्चे। तो शाह, काले और पातकी महोदय ने वातायन को परिभाषित करते हुए कहा कि किसी भी स्थान की सुविधाजनक स्थिति को बनाए रखने के लिए प्राकृतिक और यांत्रिक तरीके से, चाहे आप प्राकृतिक तरीके से व्यवस्थित कर लें चाहे यांत्रिक तरीके से, वायु की आपूर्ति और निष्कासन वातायन कहलाता है। ठीक है, वायु की आपूर्ति और निष्कासन, वायु एक प्रकार से मिलती रहे सच उचित मात्रा में ऑक्सीजन, और जो दुर्गंध युक्त वायु है या जो अन्य वायु है बाहर निकलती रहे। क्लियर। इसके अलावा आगे देखेंगे, अगला प्रश्न नौवां नंबर प्रश्न है, अनिर्मित क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? अनिर्मित क्षेत्र, तो आवास में अनिर्मित क्षेत्र का बहुत महत्व होता है। अनिर्मित क्षेत्र के अंतर्गत जैसे आपका आंगन, आंगन जो होता है इस पर छत नहीं होती है, इस ये खुला होता है, इसका अपना एक अलग उपयोग होता है आंगन का। ठीक है, आप लोग गांव वगैरह में देखते हैं आंगन का एक विशेष महत्व होता है आंगन। इसके अलावा कभी-कभी लान भी बनते हैं, लान मतलब थोड़ा बड़ा, जैसे जैसे मान लेते हैं कि पच्चीस गुणे तीस का लान बना दिया गया लंबा सा, उसमें एसी लगवा दिया गया, परिवार भर के लोग सभी लोग उसमें बैठ करके ठंडक का महसूस करें, तो लान भी बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा साइड गैलरी भी कभी-कभी लोग छोड़ देते हैं, साइड में बगल में गैलरी। इसके अलावा टेरेस वगैरह ये शहरों वगैरह में आपको देखने को मिलते हैं, तो ये सब छोड़े जाते हैं, जो कि एक प्रकार से कुल भूखंड का लगभग चालीस परसेंट क्षेत्र होता है। किसी न किसी रूप में अनिर्मित रखना चाहिए ताकि कभी धूप, हवा, प्रकाश आदि का आगमन एक प्रकार से आपको लेना है तो वहाँ पर आपको मिलता रहेगा, इसलिए इन चीज़ों को छोड़ देना चाहिए घर के आसपास। ठीक है, अगर आपके पास ज़मीन जायदाद है तो, अगर नहीं तो भाई जितनी है उतनी में व्यवस्था कर लेते। आगे देखेंगे, दसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है गृह सज्जा। गृह माने होता है घर, सज्जा माने सजावट। ठीक है, तो गृह सज्जा का क्या अर्थ है? साधारण बोलचाल की भाषा में घर को सजाने और संवारने की कला को गृह सज्जा कहा जाता है। बेसिकली अगर और भी हम इसको चीज़ को अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करें, चलिए, तो गृह सज्जा, गृह सज्जा की अगर बात की जाए तो गृह को सुंदर, सुविधापूर्ण एवं आकर्षक बनाने वाली सभी कलाओं, वैज्ञानिक तथ्यों तथा सिद्धांतों का सम्मिश्रण है। गृह सज्जा का उद्देश्य होता है केवल घर, अ, केवल घर को सौंदर्य प्रदान करना ही नहीं, बल्कि घर के अंदर की अस्त व्यस्त जो वस्तुएं हैं, घर में जो इधर उधर बिखरी हुई वस्तुएं हैं, उनको इस प्रकार से क्रमबद्ध तरीके से, सुव्यवस्थित तरीके से व्यवस्थित करना या व्यवस्थित रूप देना, ताकि इनमें क्या हो, एकता के साथ साथ लय, अनुपात, संतुलन और समानता का भाव प्रकट हो। ये होता है गृह सज्जा, यानी कोई वस्तु कहाँ पर रखनी चाहिए, कोई वस्तु किस स्थान पर रखी जाएगी तो अच्छी लगेगी और उसका एक प्रकार तारतम्यता बनी रहेगी, ये बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, आगे देखेंगे।
ग्यारहवां क्वेश्चन, आंतरिक सज्जा क्या है? आंतरिक माने घर के अंदर जब सजावट। स्टेला सुंदर, सुंदर राज, इन्होंने कहा आंतरिक गृह सज्जा की परिभाषा को देते हुए कि आंतरिक सज्जा या आंतरिक गृह सज्जा सृजनात्मक कला है, सीखने की एक कला है जो एक साधारण घर की भी काया पलट कर सकती है। यानी कि एक साधारण घर जो होता है उसको भी एक अच्छा बना सकता है, अगर उसकी आंतरिक सज्जा कर दे तो कोई बेकार से बेकार घर अच्छा बन सकता है। ठीक है, इसके अलावा या घर में रहने वालों की मूलभूत एवं सांस्कृतिक आवश्यकताओं एवं घर में उपलब्ध स्थान एवं उपकरणों के बीच समायोजन की कला होती है तथा घर में सुखद वातावरण बनाने का एक प्रयास होता है आंतरिक सज्जा। तो आंतरिक सज्जा के द्वारा ये तमाम प्रकार के प्रयास किए जाते हैं। ठीक है, और ये ज़बरदस्त चीज़ें मानी जाती हैं। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये है आंतरिक सज्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आगे देखेंगे। बारह नंबर क्वेश्चन है, गृह सज्जा में विविधता क्या होती है? गृह सज्जा में विविधता यानी कई प्रकार की गृह सज्जा होती है और कई तरीके से करी जाती है। गृह सज्जा में परिवर्तनों को सम्मिलित करना और घर के विभिन्न कमरों में विभिन्न शैलियों का सम्मिश्रण करना विविधता कहलाता है। कई शैलियों का प्रयोग करते हुए कमरे की सुंदरता को बढ़ाना, सौंदर्य को बढ़ाना, एक प्रकार से कमरे की गृह सज्जा की विविधता को दर्शाता है। एक रूपता व्यक्ति में एक रास्ता उत्पन्न करती है। कभी-कभी जब एक ही चीज़ आप खाते हैं, जब एक ही खाना आप डेली खाओगे उससे नीरसता आएगी, इसीलिए ज़रूरी होता है कि थोड़ा बदलाव किया जाए। तो उसी बदलाव के चक्कर में, चूँकि परिवर्तन बहुत ज़रूरी होता है हर एक चीज़ में, तो गृह सज्जा में विविधता का मतलब होता है गृह सज्जा में बदल बदल करके चीज़ें रखना या अ, कमरे की सजावट को बदल बदल करके। एक ही कमरा आपको अच्छा कब तक लगेगा, जब तक आपको एक प्रकार से कोई सजावट की चीज़ें हैं आप अदल बदल करके देखें तो उससे ज़्यादा बेटर लगती है। एक जो नया कमरा होता है, नई चीज़ें आप जब आप लगाते हो इंटरेस्टिंग होती है, अच्छा लगती है। ठीक है, तो इसके अलावा विविधता के द्वारा उस एक रास्ता को दूर किया जाता है जो एक प्रकार से आपके मन में होती है। तेरह प्रश्न है, कला की परिभाषा। कला किसे कहते हैं? आर्ट। किसी भी दक्षता या जो क्षमता होती है उसका उपयोग जब सुंदरता उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, किसी भी दक्षता का उपयोग जब सुंदरता उत्पन्न करने के लिए किया जाता है तब उसको हम कला कहते हैं। कला बेसिकली विचारों और भावों का इस ढंग से अभिव्यक्तिकरण होता है कि वह आनंद प्रदान करती है। कला कोई कार्य जो सौंदर्य बोध यानी सौंदर्य की जानकारी उत्पन्न करवाता हो, जिसके संपन्न होने में दक्षता, दक्षता माने कैपेसिटी और सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी की आवश्यकता हो, उसे हम कला कह सकते हैं। ठीक है, तो वो कला होती है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, चौदह नंबर।
कला के तत्व, कला के कई तत्व होते हैं। कला के तत्व जो कि समस्त दृश्य कलाओं का यौगिक आधार, दृश्य माने जो दिखाई देने वाली कला है वो उसका आधार है, जो इस प्रकार है। जैसे पहला होता है रेखा, क्योंकि कला बिना रेखाओं के नहीं बनती, तो रेखा बहुत जरूरी होती है कला के लिए, क्लियर। इसके अलावा <coughs> उसका <coughs> आकार यानी शेप, <coughs> सॉरी, उसका शेप भी बहुत जरूरी होता है। कला में एक प्रकार से, कला में एक तो रेखाओं के प्रयोग से बनती है, आकार उसका कुछ ना कुछ होता है। इसके अलावा पोत बहुत जरूरी होता है कला में, नमूना यानी कि उसका एक प्रकार से नमूना का मतलब आप जानते हैं पैटर्न कैसा होना चाहिए वो भी, स्थान किस स्थान पर कला आप बना रहे हैं वो भी, और प्रकाश कितना आप दे रहे हैं उसको, रंग का कौन से प्रयोग कर रहे हैं, तो ये सब तत्व होते हैं जो कि एक प्रकार से प्रभावित करते हैं कला को। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंद्रह नंबर प्रश्न है, कला के सिद्धांतों के नाम लिखिए। कला के सिद्धांत इस प्रकार हैं, जैसे पहला होता है कला के सिद्धांत में कला एक अनुपात में अच्छी लगती है, यानी अगर कला का अनुपात ठीक नहीं है, ठीक है, तो एक चीज़ कोई बड़ी आप बना दिए, कोई चीज़ कोई चीज़ छोटी बना दी, जैसे कि मान लेते हैं आपने गुलाब बनाया, तो गुलाब इतने ही, जैसे मान लेते हैं गुलाब आपने बनाया, ठीक है, मान लेते हैं ये गुलाब आपने बनाया, ठीक है, अब ये गुलाब आपने बनाया, ठीक है, ये ये गुलाब मान लेते हैं आपने बनाया, तो इससे अब इससे गुलाब से बड़ी अगर आप पत्ती बना देंगे तो ये अनुपात नहीं हो जाएगा, ठीक है, अब ये पत्ती आपने बना दिया, तो गुलाब से छोटी पत्ती हो और एक प्रकार से बहुत छोटी पत्ती, तो वो होता है, यानी कि एक अनुपात में होना चाहिए आपकी कला, संतुलन होना चाहिए उसमें, बल और लय, इसके अलावा एक रूपता और अनुरूपता, ये बहुत ज़रूरी होता है कला। तो कला के सिद्धांतों में आप ये पांच सिद्धांत लिख सकते हैं, अनुपात, संतुलन, बल, लय और एक रूपता या अनुरूपता। तो ऑब्जेक्टिव में भी कई बार प्रश्न पूछे गए हैं ये सब, क्लियर, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। सोलह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्राथमिक रंग के बारे में बताएं। प्राथमिक रंग में आपका लाल, पीला और नीला, ये तीनों जो है प्राथमिक रंग माने जाते हैं, और क्योंकि इन्हें अन्य रंगों को मिला करके नहीं बनाया जा सकता है। ये रंग एक प्रकार से प्रकृति में वैसे उपलब्ध है, क्योंकि इनको आप अन्य रंगों से मिला करके नहीं बनाते हैं। इन्हीं रंगों की सहायता से आप अन्य कलर बना सकते हैं, लेकिन इनके मतलब कि आप इन, इन, इन रंगों को, लाल रंग को आप किसी दो कलर से मिला करके नहीं बना पाएंगे, ना तो पीला रंग को आप किसी दो कलर से मिला करके बना पाएंगे, ना नीला को। अगला पर सत्रह नंबर, द्वितीयक रंग कौन से होते हैं? जब दो प्राथमिक रंगों को, यानी एक मान लो नीला और पीला मिला दें, नीला और पीला मिला दें तो जो रंग बनेगा वो, ठीक है, लाल पीला मिला दें या लाल नीला मिला दें तो इससे जो रंग बनेगा उसी को द्वितीयक रंग बोलेंगे। तो जब दो प्राथमिक रंगों को समान मात्रा में, यानी एक प्रकार समान अनुपात में मिलाया जाता है, तो परिणाम स्वरूप जो रंग प्राप्त होता है, यानी अगर एक लीटर एक प्रकार से आपने नीला रंग लाल रंग मिलाया और प्लस में एक लीटर आपने एक प्रकार से नीला रंग मिला दिया, तो जो कलर बनेगा वो एक प्रकार से द्वितीयक कलर कहलाएगा। क्लियर। तो जो रंग प्राप्त होते हैं, तो लाल और नीला आप मिलाएंगे तो क्या बनेगा, तो आप आपका बैंगनी रंग बन जाएगा। कौन सा रंग बनेगा भैया? बैंगनी रंग बन जाएगा। ठीक है, तो बैंगनी क्या है, द्वितीयक रंग हो जाएगा। क्लियर, ध्यान रखिएगा इस बात को। जैसे कि द्वितीयक रंग वही कहे जाते हैं। द्वितीयक रंग की बात की जाए तो पहला आप देखेंगे, जैसे लाल और नीला को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, बैंगनी बनेगा। पीला और नीला को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, हरा रंग बन जाएगा। लाल और पीला को मिला देंगे तो क्या बनेगा, नारंगी बनेगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये कुछ उदाहरण मैंने आपको बताए।
आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। ह्यू क्या होता है? ह्यू, ह्यू की अगर बात की तो गोल्डस्टेन ने इसकी परिभाषा दी, गोल्डस्टेन और गोल्डस्टेन ने, कि ह्यू जो होता है ये एक ऐसा शब्द है जो कि रंगों के नाम को दर्शाता है, रंगों के नाम को दर्शाता है। जैसे कि जैसे लाल रंग को लाल कहा जाता है, पीला रंग को पीला, नीला को नीला या हरा, ठीक है। इस तरीके से रंगों का क्या नाम होगा वो दर्शाता है ह्यू नाम का शब्द, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। उन्नीस नंबर प्रश्न, बल का क्या अर्थ होता है? बल, गोल्डस्टेन और गोल्डस्टेन ने कहा कि बल जो होता है कला का एक सिद्धांत होता है, और कला का एक प्रकार से एक मतलब कला का एक बड़ा सिद्धांत है, और ऐसा सिद्धांत है जिसमें आंखें सर्वप्रथम किसी व्यवस्था के सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग पर दृष्टिपात करती हैं, यानी देखती हैं उसको। इसके पश्चात महत्व के क्रमानुसार अन्य वस्तुओं पर दृष्टि पात करती है। यानी कि मान लेते हैं जैसे आप लोगों ने अगर ये वीडियो देख रहे हैं आप, जहाँ पर मैंने फोकस किया वहाँ पर तुरंत आपकी दृष्टि जाती होगी, तो यही बल होता है। यानी जब आप एक प्रकार से क्या करते हैं, आप कोई भी चीज़ देख रहे होते हैं, उसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन पर आपकी पहली निगाह जाती है, तो वो बल के प्रयोग के कारण से आपकी आंखों को कहाँ पर दिखाना है, वो जो बना रहा होता है चीज़ें, वही एक प्रकार से जो बड़े-बड़े लोग जब कोई बड़ी-बड़ी चीज़ें बनाते हैं तो एनिमेशन वगैरह, उसमें कहाँ पर आपकी पहली निगाह जाएगी वो बल कहलाता है कला में, ठीक है। तो कला देखने से आप कोई एक बड़ी कला देखते हैं, कोई एक प्रकार से बड़ी दृश्य कला है, उसको जब आप देखें तो पहली निगाह आपका किस पर जाती है, कई चित्र बने लेकिन पहली निगाह आपकी जिस पर जाएगी वो बल के कारण से जाएगी, ठीक है, उसी को बल कहते हैं, ठीक है। क्रेग और रस ने कहा कि बल वह सिद्धांत होता है जिसमें किसी व्यवस्था के सबसे महत्वपूर्ण बिंदु पर रुचि केंद्र स्थापित किया जाता है ताकि आंखें संबंधित रुचियों पर दृष्टिगत हो सके, ठीक है। यानी कहाँ पर उनको ज़्यादा फोकस करना है, कहाँ पर कम फोकस करना है, यही बल का बेसिकली काम होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन, प्रश्न है, फर्नीचर की परिभाषा दीजिए। ऐसी सभी वस्तुओं को जिन्हें हम उठने, बैठने, सोने, पढ़ने लिखने एवं संग्रह हेतु उपयोग में लाते हैं उन्हें फर्नीचर कहते हैं। जैसे कि मेज, कुर्सी, चारपाई, चौकी, अलमारी, ये सब एक प्रकार से फर्नीचर में आते हैं। क्लियर? तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। पुष्प व्यवस्था का क्या अर्थ होता है? पुष्प व्यवस्था का शाब्दिक अर्थ होता है पुष्पों के द्वारा की गई व्यवस्था या पुष्पों के द्वारा की गई सजावट। तो जब हम पुष्प और पुष्पों से संबंधित सामग्री को विचारपूर्वक किसी आकार में प्रस्तुत करते हैं तो वह कला पुष्प व्यवस्था कहलाती है। रट एक अच्छे विद्वान हैं, उन्होंने कहा कि पुष्प व्यवस्था या पुष्प की जो एक प्रकार सिस्टम होता है उसको पुष्पों मतलब पुष्प व्यवस्था को पुष्पों अन्य पांच सामग्रियों के द्वारा मतलब पांच सामग्रियों और फूलदान के अनुरूपता युक्त संगठन के रूप में परिभाषित कर सकते हैं, जिसमें उसका स्वरूप होता है, उसका पोत और रंगों के मध्य एक रूपता स्थापित किया यानी कि मान लेते कोई फूल है, ऐसे फूलों का गुलदस्ता बनाया था तो उसके लिए अलग से दिमाग लगा करके लोग बनाते हैं कि भाई कौन सा कलर कहाँ पर रहेगा, कौन सा फूल बड़ा छोटा के हिसाब से आगे पीछे कैसे करेंगे, ऐसे तमाम प्रकार की चीज़ें, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो रट महोदय के अनुसार पुष्प व्यवस्था ये है। पुष्प व्यवस्था या माल्य, मतलब कि जैसे आप देखते हैं फूल की जो माला बनाई जाती है, बड़ी बड़ी माला, तो उसको देवताओं पर चढ़ाने के लिए, जैसे कि माल्यदीनम सुगंधीनम माल्यदीनम में प्रभो मयानितानि पुष्पाणि पुष्पमाल्यम समर्पयामि। तो जो पुष्पमाला होती है उसके लिए एक प्रकार से आप देखते हैं ये तमाम प्रकार की व्यवस्था करी जाती है। तो पुष्प व्यवस्था में क्या क्या चीज़ें किस तरीके से करनी है यही पुष्पमाला में व्यवस्थित करी जाती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जयमाल वगैरह का भी देखे होंगे तो देखते हैं उसमें सजावट होती तो इसकी इसी चीज़ का प्रयोग करते हैं। इकेबाना का क्या अर्थ है? इकेबाना की बात की तो जापान की ये पुष्प सज्जा यानी पुष्प को यानी फूल सजाने की एक तरीका, एक तौर तरीका होता है इकेबाना। इकेबाना जिसका अर्थ होता है जीवित फूल। इकेबाना का मतलब क्या होता है? जापानी शब्द है इकेबाना, इसका मतलब होता है जीवित फूल, जिंदा फूल, ठीक है। तो एक जापान की पुष्प सज्जा है, फूलों के सजाने का एक तौर तरीका, फूलों को सजाने की एक विधि, एक मेथड है, क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो क्या है आपकी इकेबाना आपकी हो गई भाई, चलें इकेबाना आपका हो गया। अगला है आपका तेईस नंबर, मोरीबाना और नाजीरे क्या है? मोरीबाना और नाजीरे की बात की तो जापान की प्रचलित पुष्प सज्जा की शैलियाँ हैं ये। मैरीबाना में होता है कि चौड़े उथले जो पात्र होते हैं या पत्ते होते हैं उनका उपयोग पुष्प सज्जा के लिए किया जाता है, तथा नाजीरे में क्या होता है, लंबे और जो लंबे पत्र होते हैं, लंबे जो पात्र होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है इस चीज़ों को सजाने के लिए, ठीक है। तो नाजीरे में लंबे पात्रों का प्रयोग और चौड़े और उथले पात्रों का प्रयोग मैरीबाना में, ये दोनों फूल सजाने का एक प्रकार से फूल सजाने की शैली है, फूल सजाने के पुष्प सज्जा की व्यवस्था है जापान में, ठीक है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न।
चौबीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। सिन, सो और हाइकी, इसका मतलब क्या होता है? प्रत्येक जापानी सज्जा में तीन आधार प्रतीक होते हैं, इन्हें ही, इन्हें टहनियों के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। सिन, सो और हाइकी। सिन का मतलब होता है स्वर्ग, सो का मतलब होता है मनुष्य और हाइकी का मतलब होता है पृथ्वी, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, पुष्प व्यवस्था के कितने प्रकार होते हैं? सामान्यतः पुष्प व्यवस्था निम्नलिखित प्रकारों की होती है। पहली होती है रेखीय पुष्प व्यवस्था, दूसरी होती है समूह शैली यानी कि समूह में पुष्प को रखना, तीसरी होती है मिली जुली पुष्प व्यवस्था, कई प्रकार के फूलों को इकट्ठा करके, चौथी होती है लघु पुष्प व्यवस्था, ठीक है। तो इस तरीके से ये फूल व्यवस्था की कई प्रकार हो गए। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न आंतरिक सज्जा में प्रयोग किए जाने वाले पांच उपसाधनों के नाम बताएं। पहला है चित्र, दूसरा है छोटी मूर्तियां, तीसरा है दर्पण, चौथा है घड़ी और पांचवा है पुस्तकें। ये पांच उपसाधन हैं जो कि आंतरिक सज्जा में प्रयोग किए जाते हैं। आ, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, पोत का अर्थ क्या होता है? तो किसी वस्तु की सतह या धरातल के गुण को ही पोत कहते हैं, यानी कि उसका सतह यानी आधार उसका कैसा है, उसका जो क्वालिटी है उसी क्वालिटी को पोत कहा जाता है। दूसरे शब्दों में अगर बोले तो सतह के गुण को ही पोत कहते हैं। संसार में बहुत सी वस्तुएं पाई जाती हैं जिनकी सतह का निर्माण भिन्न भिन्न प्रकार से होता है, जैसे कि दानेदार पोत, रोबेदार पोत, रवेदार या हवादार, नाजुक, चमक चमकदार पोत, ठीक है, कोमल, झालरदार, पंखयुक्त, झुर्रीदार, ऐसे तमाम प्रकार के पोत होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये आधार होता है पोत। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखेंगे। प्रश्न लय के प्रकार बताएं। लय की बात की तो लय दो प्रकार की होती है, पहला होता है नियमित लय और दूसरा होता है स्वच्छंद लय, ठीक है। नियमित मतलब एक क्रमबद्ध तरीके से जब लय होता है तो वो होता है, ठीक है, क्रमबद्ध तरीके से लय, और दूसरा होता है स्वच्छंद, मुक्त रूप से, स्वतंत्र रूप से। उनतीस नंबर प्रश्न, लय उत्पन्न करने की कौन कौन सी विधियां यानी कौन कौन से मेथड होते हैं। तो किसी भी डिज़ाइन में लय उत्पन्न करने की कई सारी विधियां, कई सारी शैलियाँ होती हैं। अब उन्हीं शैलियों के बारे में पूछा जा रहा है। देखिए, पहला होता है दोहराव के द्वारा, दूसरा होता है आकारों में उत्तरोत्तर यानी लगातार वृद्धि या अनुक्रम के द्वारा, तीसरा होता है निरंतर रेखा के द्वारा, चौथा होता है विरोध के द्वारा, पांचवा है परिवर्तन के द्वारा, छठा है विकिरण के द्वारा और सातवां है आपका नंबरवार विधि के द्वारा। तो इस तरीके से एक प्रकार से आप ये कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी लय उत्पन्न करने की कई सारी विधियाँ। तीस नंबर क्वेश्चन, संतुलन के प्रकार बताएं। तो केंद्र के आधार के दोनों ओर आकर्षण की मात्रा संतुलन के भिन्न भिन्न प्रकार किए जाते हैं। संतुलन दो प्रकार का होता है। संतुलन मतलब सामंजस्य स्थापित करना किसी भी दो चीज़ों में, ठीक है। पहली बात तो औपचारिक या सममितीय संतुलन होता है, दूसरा होता है अनौपचारिक यानी कि असममितीय। औपचारिक का मतलब एक प्रकार से व्यवस्थित तरीके से, सिस्टमेटिकल वे में, अनौपचारिक मतलब कि मुक्त तरीके से, कोई सिस्टम वगैरह नहीं। इकतीस नंबर प्रश्न है, प्रसार शिक्षा को परिभाषित कीजिए। प्रसार शिक्षा, extensioneducation. सूपे महोदय कहते हैं प्रसार शिक्षा, सूपे एक मनोवैज्ञानिक, उन्होंने प्रसार शिक्षा की व्यवस्था को बताते हुए कहा कि प्रसार शिक्षा ग्रामीणों के सामाजिक तथा सांस्कृतिक यानी कि सोशल एंड कल्चरल विकास एंड डेवलपमेंट के लिए एक नियमित संगठित पाठशाला तथा कक्षा से बाहर दी जाने वाली शिक्षा होती है। यानी ये शिक्षा क्लास से बाहर दी जाती है। कैलसी और हार्ने महोदय ने कहा कि प्रसार शिक्षा पाठशाला से बाहर की पद्धति है, पाठशाला से बाहर का मेथड यानी स्कूल में शिक्षा नहीं दी जाती, उससे बाहर दी जाती है, जिसमें प्रौढ़ और वृद्ध सभी कार्य करने के द्वारा सीखते हैं। यानी एक प्रकार से अपना कार्य करते करते जो वृद्ध और जो प्रौढ़ व्यक्ति होते हैं, जो जिन्होंने पढ़ाई नहीं की है, उनको कार्य के माध्यम से बहुत कुछ सिखाया जाता है, वो एक प्रकार से प्रसार शिक्षा में आता है। इसका बुनियादी जो उद्देश्य होता है, यानी कि जो बेसिकली इसका उद्देश्य होता है, मनुष्य का विकास करना होता है, मनुष्य का डेवलपमेंट करना होता है, ठीक है, खास करके सामाजिक और सांस्कृतिक डेवलपमेंट जैसा सूपे ने बताया। तो इस तरीके से ये होती है प्रसार शिक्षा। क्लियर, समझ में आ गई होगी आपकी प्रसार शिक्षा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बत्तीस नंबर प्रश्न। बेसिकली प्रसार शिक्षा को अगर मैं बताऊं आपको सरल शब्दों में, प्रसार माने होता है एक प्रकार, जैसे मान लेते हैं ऐसे क्षेत्र या ऐसे व्यक्ति जिन जिन्होंने पढ़ाई नहीं करी है। अब मान लेते हैं कि मैं किसी कारण के बस पढ़ाई ना कर पाता, तो एक प्रकार से हमारे लिए मान लेते हैं मैं पढ़ाई ना कर पाऊँ, मेरी शादी हो जाए, उसके बाद में फिर क्या हो, हम कोई खेती वेती कर रहे हैं और हम सारी चीज़ें जो पढ़ पढ़ाई करके हम जान पाते हैं वो नहीं जान पाए खेती करना। तो खेती कैसे की जाए, इसके लिए कुछ लोग काम कर रहे हैं, प्रसार कार्यकर्ता, वो बताएंगे कि खेती कैसे, या एक प्रकार से तमाम प्रकार की जानकारी देंगे। तो उससे क्या होगा, हम ये जान पाएंगे कि हमको खेती कैसे करनी है, या हम जो भी काम कर रहे हैं उस काम को कैसे करना चाहिए, अब वैज्ञानिक तरीके से करना चाहिए, किस तरीके का प्रयोग करके करना चाहिए, कौन-कौन से टेक्निक्स का प्रयोग करें। तो ये सब चीज़ें हमको प्रसार कार्यकर्ता लोग बताते हैं। कई सारी कई सारे एक प्रकार से वो किए जाते हैं गोष्ठियाँ इसको बताने के लिए। शिक्षा को परिभाषित कीजिए। रविन्द्रनाथ टैगोर बड़े ज़बरदस्त विद्वान हैं, इन्होंने शिक्षा की परिभाषा को देते हुए कहा कि शिक्षा का अर्थ होता है मस्तिष्क को इस योग्य बनाना कि वह शाश्वत सत्य, यानी शाश्वत सत्य जो वास्तविक सत्य है उसकी खोज कर सके, उसे अपना बना सके, उसको अभिव्यक्त कर सके। किसको? शाश्वत सत्य को अपना बना सके, शाश्वत सत्य को अभिव्यक्त कर सके, शाश्वत सत्य को जान सके। शिक्षा के द्वारा एक प्रकार से ये शिक्षा ये डेवलप करने में योगदान करती है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने बताया। ड्यूबी, जॉन ड्यूबी एक प्रकार से बड़े अच्छे शिक्षा शास्त्री, इन्होंने कहा कि शिक्षा व्यक्ति की उन समस्त शक्तियों का विकास है जिसके द्वारा वह अपने वातावरण, कौन? व्यक्ति, व्यक्ति मतलब शिक्षा क्या होती है, व्यक्ति की उन समस्त शक्तियों का विकास है। तो ऐसी तमाम शक्तियों का विकास शिक्षा है जिसके द्वारा क्या होता है, व्यक्ति अपने वातावरण यानी अपने इन्वायरमेंट पर नियंत्रण रख सकता है, अपने वातावरण पर क्या करता है, नियंत्रण रख सके और अपनी संभावनाओं को पूरा कर सके। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे।
शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा के द्वारा आप जो भी चीज़ें हैं जो आप जानते हैं उसको आप प्रकटीकरण कर पाते हैं, उसको बाहर निकाल पाते हैं। तैंतीस नंबर प्रश्न है औपचारिक शिक्षा क्या। औपचारिक का मतलब होता है, औपचारिक का मतलब सीधा होता है फॉर्मल, ठीक है, फॉर्मल चीज़ें। जैसे आप घर पर कौन से कपड़े पहनते हैं, फॉर्मल कपड़े नहीं पहनते होंगे आप, ऐसे टी शर्ट से बजा लिया कोई जैसे मैंने पहना है। फॉर्मल कपड़े जैसे कि आपने टाई वाई लगा कर एकदम से सूट बूट में हो गई, फॉर्मल होता है, ठीक है। अब जीन्स वगैरह तो अलग टाइप के कपड़े हो गए। फॉर्मल जब आप कभी ऑफिस वगैरह में जाते हैं या फिर एक प्रकार से जब आप कहीं पर अलग तरीके से, तो वो सब औपचारिक कपड़े होते हैं। फॉर्मल माने औपचारिक, इनफॉर्मल माने क्या होता है, नॉन फॉर्मल माने एक प्रकार से अनौपचारिक होता है। तो वही चीज़ ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। अन मतलब इनफॉर्मल, इनफॉर्मल मतलब औपचारिक फॉर्मल शिक्षा यानी कि एक बेसिकली मतलब एक सिस्टमेटिकल वे में दी जाने वाली शिक्षा होती है। औपचारिक शिक्षा एक निश्चित क्रमबद्ध योजना के अंतर्गत दी जाने वाली जो शिक्षा होती है उसको औपचारिक शिक्षा कहते हैं, जिसके लिए एक सिलेबस निर्धारित होता है, एक पाठ्यक्रम होता है, उस पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग शिक्षा देती है। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं, ये औपचारिक शिक्षा है। शिक्षा देने का स्थान ये एक फिक्स होता है, हालांकि यहाँ पर ये मेरी जो शिक्षा है नौपचारिक शिक्षा है, हालांकि सिलेबस इसका सेम है, मतलब सिलेबस जो यूनिवर्सिटी का मैं पढ़ाता हूँ। तो देखें, शिक्षा देने का स्थान, समय की अवधि जिसमें निश्चित होती है, पाठ्यक्रम पूरा करना होता है, वह भी तय होता है कि कितना पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है, पेपर कैसे होंगे। औपचारिक शिक्षा का उद्देश्य निश्चित होता है कि भाई इसका उद्देश्य क्या है। शिक्षा देने वाले शिक्षक निश्चित होते हैं, शिक्षा यानी कौन पढ़ाएगा, टीचर भी निर्धारित होती है। इसके अंतर्गत शिक्षा लेने वाले शिक्षार्थियों के प्रवेश के लिए एक निश्चित आयु की सीमा होती है। तो इस तरीके से ऐसे कक्षा है, मतलब कि आप स्कूल में पढ़ते हैं तो वो औपचारिक शिक्षा है। निरौपचारिक मतलब औपचारिक शिक्षा क्या है कि मतलब अनौपचारिक शिक्षा क्या है, जब आप पढ़े ही ना स्कूल में, ठीक है, आप ऐसे सीख लें, यूट्यूब के माध्यम से सीख लें या अन्य कहीं जा पर सीख लें, ठीक है, वो होती है। एक सिस्टमेटिकल वे में आप जा कर के ना सीखें। जैसे आप देखें चौंतीस नंबर समझ ही लें, अनौपचारिक शिक्षा। अनौपचारिक शिक्षा की अगर बात करें तो वह शिक्षा आ, किसी भी समय आप दे ले सकते हैं, किसी भी उम्र में, किसी भी स्थान पर। नियोजित पाठ्यक्रम की कोई सीमा इसमें नहीं होती है। और यह वह शिक्षा होती है जिसमें मनुष्य के जन्म से लेकर के शुरू होती है और जब तक मनुष्य मर नहीं जाता अंतिम सांस तक ये शिक्षा चलती रहती है। इस शिक्षा का प्रारंभ जो होता है बालक के परिवार से ही शुरू हो जाता है, यानी कि एक प्रकार से औपचारिक अनौपचारिक शिक्षा ये होती है, यानी कि इसमें स्कूल जाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। पैदा होने से लेकर जब तक मर नहीं जाता व्यक्ति तब तक सीखता रहता है। पैंतीस नंबर प्रश्न, प्रसार शिक्षा का क्षेत्र बताएं। प्रसार शिक्षा के क्षेत्र की बात की तो उसको तीन वर्गों में आप बांट सकते हैं। पहला वर्ग है मनुष्य के निजी विकास का क्षेत्र होता है प्रसार शिक्षा, क्योंकि मनुष्य के निजी विकास के लिए भी प्रसार शिक्षा दी जाती है। दूसरी बात, मनुष्य के वातावरण परिवेश के विकास के क्षेत्र में, मनुष्य का वातावरण का विकास हो, उसके एनवायरनमेंट का, उसके परिवेश का विकास हो उसके क्षेत्र में। तीसरा, मनुष्य की आवश्यकता की पूर्ति के लिए निर्मित संस्थाओं और साधनों का विकास क्षेत्र। तो ये प्रसार शिक्षा के तीन क्षेत्र बेसिकली होते हैं।
आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन से प्रसार शिक्षा के दर्शन का अर्थ। प्रसार शिक्षा में दर्शन का क्या मतलब होता है? प्रसार शिक्षा में दर्शन का क्या मतलब होता है बताएं। दर्शन का अर्थ होता है सत्य के प्रति निष्ठा और लगाव। दर्शन, दर्शन का मतलब होता है किसी चीज़ को देख करके उसके बारे में विचार जब आप उत्पन्न करते हैं तो वही दर्शन होता है, ठीक है। तो प्र-, प्रसार का दर्शन जीवन का लाभकारी दृष्टिकोण होता है, जीवन का लाभकारी पॉइंट ऑफ व्यू होता है, जो गंभीर, शांत, व्यवस्थित और कल्याणकारी होता है। प्रसार का दर्शन व्यक्तिगत विकास के लिए यानी पर्टिकुलर डेवलपमेंट के साथ गृह यानी घर, समाज और राष्ट्र के विकास का भी आधार प्रदान करता है। प्रसार शिक्षा का दर्शन इस विश्वास को बल, बल देता है कि प्रसार कार्य के अंतर्गत व्यक्ति की निजी समस्याओं को हल करने में सहायता प्रदान की जाए, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रसार शिक्षा के सिद्धांत का क्या अर्थ होता है? तो प्रसार शिक्षा के सिद्धांत का मतलब होता है उन कार्यों से जो प्रसार दर्शन को सफल बनाने के लिए आवश्यक होते हैं। अतः ऐसे कार्य जो मनुष्य का विकास इस प्रकार से करें जिससे वह स्वावलंबी बन सके मनुष्य, प्रसार शिक्षा के सिद्धांत वही कहलाते हैं जिससे मनुष्य एक प्रकार से क्या बन सके, स्वावलंबी बन सके। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अड़तीस नंबर क्वेश्चन से प्रसार शिक्षा के किन्हीं आठ सिद्धांतों के नाम बताइए। बढ़िया प्रश्न, परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। तो प्रसार शिक्षा के आठ सिद्धांतों में देखिए, पहला सिद्धांत है रुचियों और आवश्यकताओं का सिद्धांत, यानी कैसी रुचि है लोगों में, ठीक है, यानी रुचि के अकॉर्डिंग, यानी उनका इंटरेस्ट कैसा, उनकी आवश्यकता क्या, उसके अकॉर्डिंग शिक्षा दी जाए, पहली बात। दूसरी बात सहयोग का सिद्धांत, किसी का सहयोग कर दिया जाए अगर वो काम कर रहा है तो। तीसरी बात नेतृत्व का विकास, उसके अंदर शैली डेवलप कर दिया जाए, उसके अंदर नेतृत्व का विकास कर दिया जाए, नेता की शैली। इसके अलावा स्वयं की सहायता का सिद्धांत, यानी वो जब भी समस्या में पड़े तो वो खुद ही अपनी सहायता कर ले, ऐसे ऐसी एक प्रकार से टेक्नोलॉजी उसके अंदर डेवलप कर दी जाए। तीसरी बात संतुष्टि का विकास, यानी कि उसको ऐसा दिलासा दिलवा दिया जाए कि अभी नहीं, मतलब आशा का सिद्धांत, यानी कि अभी नहीं कल हो जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, अब अब की बार नहीं हुआ अगली बार हो जाएगा, तो इस ये भी दिलासा, ठीक है। अगली बात नमनीयता का सिद्धांत, ठीक है, स्थानीय संस्थानों के प्रयोग का सिद्धांत और निरपेक्षता और तटस्थता का सिद्धांत। कभी-कभी क्या होता है, स्थानीय संस्थाओं के बारे में आप नहीं जानते हैं कि भाई इसका उपयोग कैसे करना है, जैसे बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं निरपेक्षता का और तटस्थता का, तटस्थता का सिद्धांत, यानी किसी भी मुद्दे को लेकर के आप ज़्यादा भावुक ना हो। ऐसे राजनीति में कभी-कभी क्या होता है कि आजकल के लोग जो है इस समय चुनाव चल रहे हैं तो लड़ जाते हैं, चौराहे पर बैठ करके चाय पियेंगे, एक लोग बताएंगे कि भाजपा जीतेगी, एक लोग बताएंगे कि कांग्रेस जीतेगी, ठीक है, एक लोग बताएंगे सपा, एक लोग बताएंगे बसपा, ऐसे बस क्या कर लेंगे, उसी में मार कर लेंगे आपस में, यहाँ तक कि लाठी उठी भी चला लेंगे चौराहे बैठ करके, ठीक है। तो ये राजनीति में लोग करते हैं, तो भावुक नहीं होना चाहिए किसी भी पार्टी को लेकर के।
उनतालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रसार कार्यकर्ता का क्या अर्थ होता है? देखिए, प्रसार कार्य से जुड़े सभी लोगों को प्रसार कार्यकर्ता कहते हैं, ठीक है। जो लोग ग्रामीण जीवन से जुड़ करके विकास कार्य करते हैं, उन, उन लोगों के उत्थान के लिए कार्य करते हैं, उनके रहन सहन और जीवन स्तर को ऊंचा उठाने में सहयोग करते हैं, उनके खेतों, घरों और कार्यस्थल पर जा कर के नवीन तकनीकों से उनको अवगत करवाते हैं, उनका उपयोग करना, उनको सिखाते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी के बारे में बताते हैं, वही प्रसार कार्यकर्ता कहलाते हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो आप नहीं भूलेगा कि प्रसार कार्यकर्ता कौन होते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो प्रसार कार्यकर्ता ये होते हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, मार्थंडम प्रयास क्या है? मार्थंडम प्रयास की अगर बात करें, मार्थंडम प्रयास जो होता है ये एक प्रकार से ट्रावनकोर में यह एक संस्था 1921 में ईसाई मिशन के अंतर्गत कार्य करती है। इसका संचालन अमेरिका के डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा किया जाता है। यह कार्यक्रम स्वयं अपनी मदद पर आधारित होती है। इसका उद्देश्य है शरीर, आत्मा और मस्तिष्क का विकास करना। जब शरीर, आत्मा और मस्तिष्क का विकास कर दिया जाएगा तो व्यक्ति अपनी सिचुएशन को खुद ही हैंडल कर लेगा। इसमें क्या होगा, लोगों में अपनी आवश्यकताओं के प्रति जागरूकता तथा उनके पुनरुत्थान को महत्व दिया गया है ताकि वो एक प्रकार से दोबारा से उठ सकें, दोबारा से मोटिवेट हो सकें और अपने काम को गंतव्य या अपने काम को एक प्रकार से उसके अंजाम तक पहुंचा सकें। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। प्रश्न है, फिरका विकास योजना क्या है? फिरका विकास योजना की बात की तो 1946 के अंत में मद्रास यानी चेन्नई में पड़ता है मद्रास, तो मद्रास यानी चेन्नई में मद्रास में ग्राम स्वरोजगार स्थापना के उद्देश्य से इस योजना को चलाया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य था ग्रामीणों का सर्वांगीण विकास किया जाए, स्वास्थ्य का विकास, शिक्षा का विकास, स्वच्छता गांव में की जाए, आर्थिक प्रगति करी जाए और उनमें आत्मविश्वास पैदा किया जाए गांव के लोगों में। गांव के लोगों में जब आत्मविश्वास पैदा हो जाएगा तो स्वावलंबी बनेंगे, तो स्वावलंबी बनाना भी इसका उद्देश्य था। चौंतीस फिरकों में आरंभ की गई थी ये व्यवस्था, फिरका विकास योजना, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। बयालीस नंबर क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, सामुदायिक विकास कार्यक्रम क्या है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो शुभारंभ हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को किया गया था। इसका प्रमुख उद्देश्य था कि ग्रामीणों की भूख, अशिक्षा, बेकारी, बीमारी और गरीबी को दूर करना तथा गांवों का संपूर्ण विकास करना। इस योजना के अंतर्गत आप देखेंगे कार्यक्रम चलाए गए बहुत सारे, जिनमें से स्थानीय बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके तथा लोगों की प्रमुख समस्याओं का समाधान हो सके। इसका उद्देश्य ग्रामीण गरीबी मतलब ग्रामीण गरीब समुदाय को आत्मनिर्भर बनाना था। ऐसे लोग जो कि एक प्रकार से गरीब है और गांव में रहते हैं, उनको आगे बढ़ाने का प्रयास था सामुदायिक विकास कार्यक्रम के द्वारा।
तिरालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत सेवक समाज क्या है? भारत सेवक समाज जो है ये इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुई थी। यह एक गैर राजनीतिक संगठन है। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय योजना के क्रियान्वयन में लोगों का सहयोग प्राप्त करना है। यानी कि भारत सेवक सेवक समाज का मतलब है कि जो कोई राष्ट्रीय योजना आए उसको आगे बढ़ाने में जो ग्रामीण लोग हैं या जो जिन पर ये ये योजना लागू होनी है वो लोग साथ दें, ठीक है। तो यह लोगों द्वारा दान की गई ज़मीन को आदर्श फार्म के रूप में निर्मित करता है और इसका अपना एक युवा संगठन है जो कुआं, तालाब, बांध, सिंचाई की नाली, सड़क, स्कूल, भवन तथा पंचायत घर आदि का निर्माण कार्य करता है। कौन? भारत सेवक समाज, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे देखें चौवालीस नंबर प्रश्न है, व्यक्तिगत संपर्क क्या है? तो जब प्रसार कार्यकर्ता अथवा कोई भी व्यक्ति प्रसार कार्य के लिए व्यक्तिगत रूप से किसी भी व्यक्ति से उसके घर पर, उसके खेत में, उसके कार्यस्थल पर जाकर के मिलता है और व्यक्तिगत रूप से उससे टेलीफोन पर या बातें करता है, मिल करके उससे बातें करता है, पत्र लिख करके उसको समझाता है या उसे मतलब कि या उससे मिल करके बातचीत करता है, इंटरव्यू लेकर के उसको बताता है, तो उसको व्यक्तिगत संपर्क कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो ऐसे कई प्रकार के साधनों के द्वारा व्यक्तिगत इसके द्वारा एक प्रकार से तमाम प्रकार के प्रसार कार्यक्रम किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, पैंतालीस नंबर प्रश्न है, सामूहिक संपर्क क्या होता है? तो जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों से संपर्क किया जाता है तो उसको सामूहिक संपर्क कहते हैं। सामान्यतः समूह में दो से लेकर के तीस लोग तक एक प्रकार से समाहित होते हैं, उपस्थित होते हैं और इन सभी के सोच और दृष्टिकोण लगभग एक जैसे होते हैं, तो उनको एक में बना करके फिर उन सभी को प्रसार कार्यकर्ता तीस पैंतीस लोगों को एक साथ समझाता, तीस लोगों को। इसमें सभी जाति के लोग, सभी वर्ग के लोग, सभी धर्म के लोग, सभी समुदाय के लोग सब शामिल होते हैं। यानी जाति, समुदाय, वर्ग, धर्म, इन सभी को आधार बना करके कैटेगराइजेशन नहीं होता है। ऐसे लोग इसमें जो एक ही विचारधारा को फॉलो करते हैं, एक ही सोच, एक ही पॉइंट ऑफ व्यू जिनका होता है, उनको रखा जाता है, तो वो सामूहिक संपर्क होता है। छियालीस नंबर प्रश्न, जनसंपर्क के प्रकार बताएं। प्रसार एवं संचार यानी कम्युनिकेशन एंड एक्सटेंशन, इसके लिए मुख्य रूप से तीन प्रकार की जनसंपर्क विधियां प्रयोग में लाई जाती हैं। पहली है व्यक्तिगत संपर्क विधि, यानी पर्सनल जाकर के आप किसी से मिल लें, तो ये हो गई। दूसरी बात सामूहिक या समूह संपर्क विधि जो मैंने यहाँ पर बताई आपको। तीसरी होती है विराट जनसंपर्क विधि, यानी जिसमें आप कोई बड़ी बड़ी सभाएं करें, बड़े बड़े सम्मेलन करें, वो सब, ठीक है। आगे देखेंगे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, शिक्षण क्या है?
शिक्षण का अर्थ होता है समाज के द्वारा स्वीकृत ढंग से ऐसी स्थिति उत्पन्न करना जिससे क्या हो कि मनुष्य के व्यवहार में, मनुष्य के बिहेवियर में परिवर्तन आ सके, अर्थात सीखने का काम सुचारू रूप से चल सके। इसका उद्देश्य होता है सीखने वालों के व्यवहार में उपयुक्त यानी जो वांछित यानी जो चाहिए होता है ऐसा परिवर्तन हो, जो परिवर्तन लाना होता है वो परिवर्तन हो जाए। ये परिवर्तन उनके विचारों में होना चाहिए, उनके व्यवहारों में होगा, उनकी कार्यकुशलताओं में, उनकी कार्य क्षमताओं में होगा, उनके मूल्यों में, वैल्यूज़ में होगा, उनकी रुचियों में, एटीट्यूड, एप्टीट्यूड में होगा। तो ये सब परिवर्तन इसमें लाया जाता है। तो शिक्षण के द्वारा यानी ट्रेनिंग के द्वारा तमाम प्रकार के परिवर्तन लाए जाते हैं। क्लियर, ध्यान रखिएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे। प्रश्न है अभियान क्या है? अभियान कम समय में किसी विशेष समस्या पर सघन रूप से यानी बहुत ही डीपली ध्यान आकर्षित करने के लिए विशिष्ट समय पर, एक अच्छे समय पर जो गहन शिक्षण कार्यक्रम चलाया जाता है उसे अभियान कहते हैं। अभियान किसी समस्या के समाधान के लिए चलाया जाता है, उसी को अभियान कहते हैं। ठीक है, अभियान का लक्ष्य होता है समुदाय में बृहद रूप से बड़े स्तर पर रुचि एवं सक्रियता को बढ़ावा देना। ठीक है, आ, किसी गंभीर तत्कालिक समस्या के लिए, किसी गंभीर और तत्कालिक समस्या के निदान के लिए अभियान चलाया जाता है। जैसे जनसंख्या नियंत्रण को एक प्रकार से, एक प्रकार से उसके, उसको चूंकि एक गंभीर समस्या है तो उसको विषय बना करके अभियान चलाया जाता है, जनसंख्या नियंत्रण अभियान चलाया जाता है। ऐसे तमाम प्रकार के परिवार नियोजन एक अभियान है। ठीक है, तो ये सब चलाया जाता है। आगे देखेंगे संचार क्या है, कम्युनिकेशन। संचार क्या है? विचारों के आदान प्रदान का एक प्रकार से तरीका होता है संचार। संचार के माध्यम से एक दूसरे तक आप अपने विचारों को, अपने भाव भंगिमाओं को व्यक्त करते हैं। संचार, संचार एक ऐसी प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के साथ क्या किया जाता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के साथ क्या करते हैं भैया, पारस्परिकता के आधार पर। पारस्परिकता का मतलब होता है, पारस्परिकता का मतलब सीधा सीधा होता है कि अगर आप थोड़ा सा हमसे भी आप संपर्क रखें, मतलब कि जितना हम आपको, मतलब हम अपने विचारों को आपको बताएं और आप, आप अपने विचारों को हमको बताएं, यानी हमारी भावभंगिमा, हमारे चेहरे का हाव भाव आप पहचानें और आपके चेहरे का हाव भाव आपके जो अंदर चल रही बातें हैं, जब आप उसको बोलेंगे तो आप, मैं उसको सुनूंगा, मैं भी आपकी सारी बातों को, यानी विचारों का आदान प्रदान, ठीक है, भाव भंगिमाओं का आदान प्रदान, यानी पारस्परिकता के आधार पर इस प्रकार अपनी बातों, अपने विचारों, अपने तथ्यों यानी कि अपने जो फैक्ट होते हैं उसको, अनुभूतियों को बांटता है और उसका सामान्य अर्थ निकाल सके। ठीक है, सूपे महोदय कहते हैं कि संचार एक प्रक्रिया होती है, एक प्रोसेस होती है जिसमें संदेश स्रोत से प्राप्तकर्ता तक स्थानांतरित मतलब स्थानांतरित किया जाता है। संदेश स्रोत का मतलब कि कहाँ संदेश प्राप्त हुआ है वहाँ से लेकर के और कौन संदेश प्राप्त कर रहा है वहाँ तक एक प्रकार से स्थानांतरित किया जाता है। पचास नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आ चुका है, संचार के प्रमुख तत्व कौन से हैं? संचार प्रक्रिया के अंतर्गत निम्नांकित तत्व आते हैं, जैसे कि पहला है आपका संचारक, यानी कि कम्युनिकेटर का होना बहुत जरूरी है, यानी कि जो संदेश भेजने वाला होता है उसी को संचारक बोलते हैं। दूसरा होता है संदेश, यानी कुछ संदेश होते हैं उसमें मैसेज, क्या मैसेज आप भेज रहे हैं, क्या जानकारी आप दे रहे हैं, वो भी जरूरी होती है। तीसरी बात संचार का माध्यम, यानी किस माध्यम से आप जानकारी लोगों तक पहुँचा रहे हैं, चैनल, ठीक है, यानी संचार माध्यम। जैसे कि मान लेते हैं मैं अपनी बातों को, मैं संचारक मान लेते हैं, मैं संचारक हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे अंदर क्या है, मतलब संदेश कुछ पढ़ा रहा हूँ कि home science पढ़ा रहा हूँ, ये संदेश हो गया। अब home science में पढ़ा रहा हूँ, ये संदेश हो गया, ठीक है, home science, home science एक संदेश हो गया, ठीक है, और मैं क्या हो गया, मैं एक प्रकार से कम्युनिकेटर हो गया। अब चैनल क्या है आपका, SHUKLA STUDYPOINT. अच्छा एक बात ध्यान, SHUKLASTUDYPOINT से ध्यान आया, एक चैनल मैंने बनाया है Co-curricular master के नाम से। तो Co-curricular master पर क्या हो जाएगा, आपको को करिकुलर से रिलेटेड तमाम प्रकार की वीडियोस वहाँ पर मिल जाएंगी, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक तीसरा चैनल भी हमारा है, बहुत दिनों से है, आप लोग जानते होंगे, को ba cracker, तो आप इस तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ही बेहतर तैयारी करवाते हैं, ठीक है। तो संचार माध्यम क्या हो गई, ये चैनल हो गए, SHUKLASTUDYPOINT, co-curricular master, ba cracker, ये सब आपके क्या हो गए, ये सब आपके संचार माध्यम हो गए, ठीक है। प्राप्तकर्ता क्या हो गए, प्राप्तकर्ता रिसीवर, यानी कि जैसे आप लोग, ठीक है, आप लोग क्या हो, आप लोग क्या हो, रिसीवर हो, प्राप्तकर्ता हो। और फीडबैक इसी में एक चीज़ होता है फीडबैक। फीडबैक कौन देते हो आप लोग, कमेंट्स के माध्यम से फीडबैक देते हो, प्रतिपुष्टि, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रतिपुष्टि बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया, प्रतिपुष्टि बोलते हैं, ठीक है। तो आप लोग देते हो। तो ये चार मुख्य रूप से इसके अंतर्गत तत्व आते हैं। क्लियर, आगे देखेंगे। इक्यावन नंबर प्रश्न है, संदेश क्या होता है। संदेश संचार प्रक्रिया का महत्वपूर्ण तत्व होता है। संचारक को जो बातें श्रोता तक पहुंचानी होती है उसे संदेश कहते हैं। संदेश सूचनाओं का पैकेज होता है जिसमें संचारक उपयोगी बातों को इस प्रकार या इस तरह से श्रोता को बताता है कि उसे समझे और उसको अपना सकें और इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं इसको। जैसे संदेश वह सूचना होती है जिसमें या जिसे संचारक श्रोताओं के को इस प्रकार से बताता है कि वे इसे समझें, उसको अपनाएं, जैसे मैं आपको बताता हूँ, तथा उस पर अमल करें। एक अच्छा संदेश वैध, प्रमाणिक, सुस्पष्ट, व्यापक तथा श्रोता के लिए उपयोगी होना बहुत ज़रूरी है। यानी संदेश का एक प्रकार से वैध होना, प्रमाणिक होना, सुस्पष्ट होना और व्यापक होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, श्रोता के लिए। तो इस तरीके से ये मैंने आपको बताया। मैंने एक चीज़ और आपको फीडबैक बताई थी बावन नंबर से, आप लोग कमेंट करके बताते हो कि वीडियो कैसा है, ठीक है। तो फीडबैक होता है, फीडबैक से क्या होता है, प्रतिपुष्टि से मोटिवेशन मिलती है। फीडबैक को हिंदी में प्रतिपुष्टि कहते हैं। प्रतिपुष्टि संचार के उस प्रवाह को या उस प्रवाह का प्रतीक है जो श्रोता से संचारक को प्राप्त होता है। यह नवीन संदेशों, तथ्यों और विचारों तथा उपकरणों आदि की प्राप्त करता है। श्रोता के द्वारा स्वीकृति अथवा अस्वीकृति के रूप में प्राप्त होता है। प्राप्तकर्ता जो सुनता है, समझता है, अपनाता है, उसे ही संचारक तक पहुंचाता है, जिसे हम फीडबैक या उसको प्रतिपुष्टि कहते हैं अंग्रेजी में। फीडबैक तो आप लोग जानते होंगे, ठीक है, आए दिनों आप लोग करते रहते हैं, जिसको आप रेटिंग बोलते हैं, रेटिंग देते नहीं हैं आप लोग, तो वही होता है।
तिरपन नंबर क्वेश्चन से दृश्य श्रव्य साधन क्या? दृश्य माने होता देखना, श्रव्य माने होता सुनना, यानी देख देख करके इसे आप लोग यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे डिजिटल बोर्ड पर और सुन भी पा रहे होंगे मेरी वॉइस को। तो ये क्या है? श्रव्य और दृश्य साधन है जो कि एक प्रकार से आपको दिखाई पड़ रहे हैं और सुनाई पड़ रहे हैं। क्लियर? ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इसकी परिभाषा को देते हुए डेंट महोदय ने कहा, डेंट महोदय देखिए प्रसार कार्यकर्ता के लिए या कम्युनिकेशन के लिए, बेटर कम्युनिकेशन के लिए सिर्फ श्रव्य और दृश्य साधन का बहुत जरूरी होता है। ठीक है, देखिए जो सामग्री कक्षा में या किसी भी शिक्षण स्थिति में लिखित या मौखिक शब्दों को दृश्य बना करके समझाने में सहायक होती है उसे दृश्य श्रव्य साधन कहते हैं। जैसे कि आजकल TV, laptop, digital board, mobile, ये सब क्या है? श्रव्य दृश्य साधन है। अगला है अहुली, मतलब कि अहू अहलुवालिया, ये विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि वे साधन जो विचारों को आँखों तथा कानों, आँखों के द्वारा देखा जाए और कानों के द्वारा सुना या सीखने वाले के पास पहुंचने में सहायता करते हैं, दृश्य श्रव्य साधन कहलाते हैं। ठीक है, चौवन नंबर क्वेश्चन से देखिए प्रचार करने के एक और तरीका होता है पोस्टर बना करके। जैसे आप पोस्टर लगा करके लगा दें पोस्टर, तो प्रचार का तरीका होता है कम्युनिकेशन का, अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचाने का। तो जब बड़े कागज़ पर कुछ चित्र बना करके लिखाई द्वारा किसी समस्या पर जनता का ध्यान आकर्षित किया जाता है तो उसे पोस्टर कहते हैं। पोस्टर आकर्षक बनना मतलब बनाना चाहिए तथा इस इसमें शब्दों का कम और चित्रों का उपयोग ज़्यादा करना चाहिए। ठीक है, शब्दों का उपयोग कम, चित्रों का उपयोग ज़्यादा होना चाहिए। साथ ही साथ ऐसे स्थान पर लगाया जाना चाहिए जहाँ पर ज़्यादा लोग आते जाते हों। जैसे चौराहे पर आप देखते हैं पोस्टर लगाए जाते हैं, आप देखेंगे बस वगैरह में पोस्टर चिपकाए जाते हैं। ठीक है, और बस अड्डे पर, ठीक है, रेलवे स्टेशन के पास, उस रोड पर, यहाँ पर आप देखते हैं लोग टेम्पो में आजकल लगा दे रहे हैं, पचास रुपये देते हैं, एक महीने तक टेम्पो वाला चिपकाया रहता है उनका पोस्टर। ठीक है, तो पोस्टर होता है। फ्लैश कार्ड क्या होता है? ये सब प्रचार के माध्यम होते हैं, कम्युनिकेशन के माध्यम होते हैं, अपनी बातों को दूसरे तक पहुँचाने के माध्यम। पचपन नंबर प्रश्न, फ्लैश कार्ड। ओपी थामा कहते हैं कि यह कार्ड की श्रृंखला होती है, मतलब कई सारे कार्ड होते हैं इसमें। जब इन्हें दर्शकों के सामने उपयुक्त क्रम में प्रस्तुत किया जाता है तो इससे संपूर्ण कहानी इसमें आपको बयां हो जाती है। यानी कि एक कार्ड पर कुछ बातें लिखी होती है, फिर आगे वाली कार्ड पर दूसरी का बातें लिखी होती है, फिर तीसरी की, इसको फ्लैश कार्ड बोलते हैं। कभी-कभी मूवीज़ वगैरह में आप देखते हैं जब जो है आ, क्या बोलते हैं, बड़े-बड़े से कोई मान लेते हैं कोई बड़ी मिस्ट्री या कोई थ्रिलर मूवी होती है, उसमें जब किसी मतलब किसको दिखाना नहीं होता तो बोलते हैं कि यहाँ आप जाओ, मतलब गुंडे जब कभी किसी को अगवा कर लेते हैं, किसी को हिरासत में ले लिया, मतलब गुंडों ने हिरासत में नहीं लेते हैं गुंडे, गुंडों ने किसी को किडनैप कर लिया है, पुलिस जाएगी तो पुलिस जब जाएगी तो यहाँ पर एक कुआँ मिलेगा, उसी कुआँ के पास में एक डस्टबिन रखी है, उस डस्टबिन में उस जो है बैग रखा हुआ है, उस बैग में आप देखेंगे तो उसमें एक मोबाइल फ़ोन मिलेगा, उस मोबाइल फ़ोन को उठाइएगा, फिर वो उसमें जानकारी दी जाएगी। तो ऐसे तमाम प्रकार की चीज़ों के माध्यम से तो ऐसे संपूर्ण कहानी जो होती है वो एक एक कार्ड में थोड़ी थोड़ी बातें लिखी होती हैं। एक विषय को प्रस्तुत करने के लिए 10 से 12 फ्लैश कार्डों का उपयोग किया जाता है। ये कार्ड्स कागज़ के भी हो सकते हैं, प्लाईवुड के भी हो सकते हैं, लकड़ी के, दफ्ती या टिन के किसी भी की भी चीज़ों के बनाए जा सकते हैं। इन कार्यों पर आकर्षक रंगों के से रेखांकित छायाचित्र या कार्टून बना करके शब्दों के द्वारा कहानी को बयां करी जाती है। ठीक है, आ, आगे देखेंगे। छप्पन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है टोबलो। टोबलो का अर्थ होता है चित्रवत बैठे मनुष्य। चित्रवत बैठे मनुष्य यानी जब प्रसार करता कार्यकर्ता किसी समस्या को प्रसंग रूप में बताना चाहता है तो वह किसी दृश्य के माध्यम से अपनी बात कहता है, जैसे कि न्यायालय का दृश्य या राजा के दरबार का दृश्य। इससे संबंधित चरित्र को चित्रवत बैठा हुआ दिखाया जाता है, जैसे न्यायाधीश या मंत्री। इसमें व्यक्तियों या बालकों को विभिन्न पोशाकों में उसके निर्धारित स्थान पर बैठा दिया जाता है और वह चित्रवत बैठे रहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कुछ दिनों पहले कपिल शर्मा का जो शो आया था, उसमें जब कोरोना काल चल रहा था उस समय भी कपिल शर्मा का शो चल रहा था। उस दौरान आप देखेंगे उसमें जब कोरोना काल था तो उसमें मतलब उसके बाद में जब शो आया था तो उसमें देखेंगे पीछे कुछ जो है आदमियों को एक प्रकार से उन्होंने बैठा रखा था ऐसे कुर्सी पर, ठीक है, आपने देखा होगा बहुत सारे आदमी बैठे रहते थे उस पर, क्लियर। तो इस तरीके से वो जो आदमी बैठे रहते थे वही सब एक प्रकार से टोबलो के अंतर्गत आ सकते हैं। छाया अभिनय क्या होता है? छाया अभिनय मतलब जब अभिनय एक प्रकार से वास्तविक ना हो। छाया अभिनय की अगर बात करें, देखिए छाया अभिनय के में परछाई के द्वारा नाटक दिखाया जाता है। एक सफ़ेद पर्दे को बांध करके उसके पीछे तेज प्रकाश करते हैं जिसमें छाया उत्पन्न होती है। इसके पीछे अभिनय करने वाले पात्र खड़े कर दिए जाते हैं। एक व्यक्ति कहानी या प्रसंग को पढ़ता है। अभिनय करने वाले पात्र इस प्रहसन को यानी कि नाटक को प्रहसन के अनुरूप अंग संचालन करते हैं, ठीक है, और उसके मतलब अंग संचालन करके बिना बोले अभिनय करते हैं। पर्दे के सामने बैठे दर्शकों को उनकी छाया दिखाई देती है और नाटक चलता रहता है। आप कठपुतली कठपुतली नृत्य कभी देखे होंगे तो उसमें कभी-कभी छाया के माध्यम से होता है, छाया छाया अभिनय वो होता है, मतलब छाया परछाई के माध्यम से जब नाटक किए जाते हैं, ठीक है, वो। और अट्ठावन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, सेवा पत्र। तो जब विषय संबंधी सूचना देने या नोटिस भेजने के लिए परिपत्र का यानी सर्कुलर का उपयोग किया जाता है तो उसको सेवा पत्र कहते हैं। समूह संचार या समूह संचार का यह अच्छा माध्यम होता है। जब किसी बड़े समूहों पर एक प्रकार से कोई सूचना भेजनी हो तो एक प्रकार सर्कुलर बना करके या सेवा पत्र के माध्यम से भेजा जाता है। सर्वोत्तम सेवा पत्र वह होता है जो संक्षिप्त हो, छोटा हो, जो सरल हो, जो सीधा हो, ठीक है, जिसमें पूरी सूचनाएं संकलित हों ताकि सारी बातें समझ में आ जाए, वो होता है। उनसठ नंबर क्वेश्चन से चलचित्र। चलचित्र की बात की तो इसका अर्थ है केवल उन चित्रों को दिखाने से जिसमें केवल चित्रों को ही प्रोजेक्टर के द्वारा बड़े रूप में दिखाया जाता है और उसमें बोलने का कोई प्रबंध नहीं होता। जैसे प्रोजेक्टर में पहले के विश्वविद्यालय में प्रोजेक्टर लगे लगाए गए थे, जैसे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में या अन्य विश्वविद्यालय में आप देखेंगे तो प्रोजेक्टर लगे हुए हैं। बिना आवाज़ वाले चलचित्र भी प्रसार शिक्षा के लिए उपयोगी साधन माने जाते हैं। इसके द्वारा विभिन्न समस्याओं तथा घटनाओं को रोचकता से प्रस्तुत किया जा सकता है। मनोरंजन के साथ साथ वह यह शिक्षण का भी उपयोगी साधन माना जाता है। पहले जैसे मानते हैं आजकल तो डिजिटल बोर्ड है ये, इस पर सारी चीज़ें आप ला सकते हैं, लेकिन पहले प्रोजेक्टर होता था, वहाँ पर छत में टांग देते थे और वहाँ से एक प्रकार से फोकस आता था और व्हाइट बोर्ड पर ही एक प्रकार से उसी फोकस के माध्यम से चित्र आकर के इस पर छप जाता था। उस पर बोलने वाले कोई नहीं, इसी व्हाइट बोर्ड पर एक प्रकार से व्यवस्थित हो जाता था सारी चीज़ें। ठीक है, साठ नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे। प्रश्न समेकित बाल विकास यानी जिसको आई सी डी एस बोलते हैं, ये क्या है? इस योजना की शुरुआत हुई थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को। यह स्कूल से पहले बच्चों और उनकी माताओं को जीवित रहने की दर बढ़ाने और उन्हें स्वास्थ्य, पौष्टिक भोजन तथा सीखने के अवसर प्रदान करने वाली एक योजना है समेकित बाल विकास सेवा। इसका मुख्य उद्देश्य होता है एक से लेकर के छः साल तक के जो बच्चे हैं और जो गर्भवती स्त्रियां हैं, महिलाएं हैं, उनके आहार और स्वास्थ्य में सुधार किया जाए। ये एक प्रकार समेकित बाल विकास सेवा का एक प्रकार से उद्देश्य है। अगला प्रश्न इकसठ नंबर, ग्राम सेविका के बारे में बताएं। ग्रामीण महिला शिशु विकास कार्यक्रम को संक्षिप्त रूप से ग्राम सेविका कहा जाता है। ठीक है, और अंग्रेजी में इसको क्या बोलते हैं? D W C R A, इसको बोलते हैं development of women children in rural areas. ये प्रश्न ऑब्जेक्टिव में कई बार आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो यह गरीबी रेखा से नीचे रहने वाली महिलाओं के आर्थिक तथा सामाजिक विकास के लिए एक विशेष प्रकार का कार्यक्रम है। इस योजना की शुरुआत उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में की गई थी। इसका प्रमुख लक्ष्य है महिलाओं को स्वरोजगार, यानी महिलाएं खुद कमाई करें, इसके लिए साधन उपलब्ध करवाना, जिससे कि वे अपनी आय बढ़ा सके महिलाएं, और जब अपनी आय उनकी बढ़ेगी तभी शिशु का विकास अच्छे तरीके से वो कर पाएंगी। ठीक है, और ये ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। बासठ नंबर क्वेश्चन है, आप देखेंगे प्रश्न यूनिसेफ क्या है? संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के द्वारा सन उन्नीस सौ छियालीस में यूनिसेफ की स्थापना आ, करी गई थी। इसका पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड। क्या नाम है यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Children Fund. Fund. UNICEF के सारे कार्य एवं सहायता प्राथमिक रूप से बच्चों के स्वास्थ्य पर केंद्रित हैं। यूनिसेफ विभिन्न देशों के बच्चों के विकास से संबंधित योजनाएं बनाने में सहायता करता है और उन्हें धार्मिक सहायता, आवश्यक उपकरण और समाज मतलब कि सामान आदि उपलब्ध करवाता है, सामान उपलब्ध करवाता है, आवश्यक उपकरण उपलब्ध करवाता है, धार्मिक सहायता भी देता है। तो ये एक प्रकार से यूनिसेफ का काम है। तो यूनिसेफ, आई सी डी एस, ऐसे तमाम प्रकार की संस्थाएं जो कि इन चीज़ों पर काम करें, बच्चों के विकास और स्त्रियों के विकास पर। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को समझा। लगभग बासठ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे माध्यम से हमने संपूर्ण सिलेबस को कवर अप करने का प्रयास किया है, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद।